हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक्सरसाइज 4.1 करने वाले हैं। तो जिन भी बच्चों ने अभी इसके चैप्टर का इंट्रोडक्शन का वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगा, फिर डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक है, पहले आप उस वीडियो को जाकर देखें ताकि आपको एक्सरसाइज 4.1 काफ़ी ईजिली और अच्छे से समझ में आए। काफ़ी ईजी एक्सरसाइज है ये। आज हम इसके क्वेश्चन नंबर 1 टू 6 तक करेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी है। आइए सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Express each of the complex number given in the exercise 1 to 10। आपको हर नंबर को COMPLEXNUMBER के फॉर्म में शो करना है। COMPLEXNUMBER का फॉर्म क्या होता है? A plus I B. I think pen colour में ब्लैक कर लेता हूँ, चेंज कर लेते हैं अपन pen colour. Okay, no problem here. तो सबसे फर्स्ट तो सभी को पता है क्वेश्चन लिखना होता है, इसके लिए मैं लिख देता हूँ five I minus three by five I. हमको पता है एक्चुअल में इनमें करना क्या है, मल्टीप्लाई। ओके, तो कितना सिंपल क्वेश्चन हो गया देखिए। अब ये यहाँ पर 5 से 5 कैंसिल, तो बचा क्या सर, एकदम आसान सा क्वेश्चन हो गया है, माइनस थ्री आई स्क्वायर। ओके, तो माइनस थ्री इंटू आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, आई स्क्वायर की वैल्यू होती है फ्रेंड्स माइनस वन। तो माइनस थ्री का जब आप माइनस वन में मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 3। लेकिन क्वेश्चन में आपको क्या बोला है, उसको कैसे रिप्रेजेंट करना है, रियल नंबर के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है, तो COMPLEXNUMBER के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है। और COMPLEXNUMBER किस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया जाता है, ए प्लस आई बी। तो सर हमें ए तो मिल गया, आई बी कहाँ है, तो आई बी कुछ नहीं है, तो हम इमेजिनरी नंबर ले लेंगे जीरो आई। ओके, तो ये हो गया आपका COMPLEXNUMBER. I think आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। I nine plus I nineteen, ये भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के लिए आपको कुछ नहीं करना है। आई की पावर सर आपने तो 4 तक ही बताई थी, यहाँ तो 9 आ गई, 19 आ गई, कोई बात नहीं बेटा, बड़ा सिंपल क्वेश्चन ही है। आपको क्या करना है, आई की पावर 4 तक पता है, ठीक है, 4 लिख दो और ब्रैकेट लगाओ। अब क्या करना है, इस 9 को 4 से डिवाइड करना है। जब आप 9 को 4 से डिवाइड करोगे तो 2 टाइम्स में जाएगा, क्या बचा 1। क्लियर ये चीज़? तो जो 2 आया है, आंसर आया, इसको कहाँ चढ़ा दो, पावर पे, मल्टीप्लाई में कितना बचा, 1 बचा, तो अपन ने कितना आई लिख दिया, एक आई लिख दिया, प्लस आई की पावर 19 है, ठीक है, तो आई की पावर 19 को वापस 19 को 4 से डिवाइड करेंगे, 4 4 ज़ा 16, कितने बच गए 3। तो देखो आई की पावर 4 क्या चढ़ाते ऊपर, पावर कौन सी चढ़ाते, जो आंसर आया, आंसर कितना आया था, 4 आया था। डॉट क्या लिखेंगे, जो रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना बचा है, 3 बचा है, तो आई की पावर क्या कर दी, 3। बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि हमें पता है आई की पावर 4 जो होती है वो क्या होती है बेटा, 1 होती है। ओके, तो ये हो गया 1 का स्क्वायर डॉट आई प्लस 1 की पावर 4 dot I cube. बड़ा ही सिंपल व आसान क्वेश्चन है। अब देखो आई स्क्वायर का जब आप आई में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, आई आ जाएगा। ओके, प्लस, क्योंकि वन की पावर कितनी भी आए वन ही आती है। अब आई क्यूब की वैल्यू क्या होती है, आई क्यूब की वैल्यू आपको पता है माइनस आई होती है। अरे सर ये तो प्लस आई माइनस आई मिला के क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। तो इसको हम कैसे COMPLEXNUMBER के फॉर्म में लिखेंगे, बड़ा आसान है, ज़ीरो प्लस ज़ीरो आई, ये क्या हो गया आपका COMPLEXNUMBER हो गया आंसर। समझ में आया होगा I think. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आई की पावर माइनस थर्टी नाइन, देखो ये भी बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, रूल वही रहेगा सब में, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। वहाँ प्लस था इसके लिए हमने प्लस लगाया था, माइनस तो हम क्या लगा देंगे आई माइनस फोर। ठीक, अब देखो थर्टी नाइन को वही डिवाइड करो फोर से, एकदम simple question. Sir four nine ज़ा थर्टी सिक्स होता है, बच गया थ्री, ओके नो प्रॉब्लम, थ्री बच गया। तो आपको क्या करना है बेटा, आंसर जो आता है वो कहाँ लिखते हैं, ऊपर लिखते हैं, dot I minus three. Minus three क्यों लिखा, क्योंकि ध्यान रखना यहाँ संख्या किसकी है, माइनस की है, इसके लिए। ठीक है, ये छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना, ये गड़बड़ करवा देती है कई बार। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। आई माइनस फोर की वैल्यू भी क्या होती है, वन होती है, वन की power nine dot I inverse three की वैल्यू क्या होती है, तो आपको वैल्यूज अगर याद होगी तो आपको पता होगा आई इनवर्स थ्री की वैल्यू क्या होती है, आई होती है। ओके चलिए आई इनवर्स थ्री की वैल्यू हमारी हो गई आई, नो प्रॉब्लम। तो क्या आ जाएगा ये खाली नॉर्मल आई, और नॉर्मल आई आया है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, zero plus zero, zero plus sorry zero I नहीं one I by mistake, okay no problem. Okay तो ये हो गया जीरो प्लस आई, क्योंकि आई जीरो नहीं था, ये हो गया आंसर। इसी टाइप के सिमिलर क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ एक दो प्रैक्टिस के लिए, प्रैक्टिस पर्पज से है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। I fifty nine comma I minus twenty nine plus I minus twenty seven, ये दो क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आप समझ में आ जाएगा आपको कंसेप्ट आया या नहीं आया है। और अगर सॉल्व कर ले तो कमेंट बॉक्स में जरूर आकर उत्तर लिखिए। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सबसे फर्स्ट रूल तो क्या होता है, क्वेश्चन को एज it is छाप दो। ठीक है, तो देखो सबसे पहले तो मैंने क्वेश्चन को ऐसा कैसा लिख दिया, three seven plus I seven plus seven सॉरी आई लगाना भूल गए थे अपन, प्लस आई सेवन। देखो कितना आसान सा क्वेश्चन है ये। पहले थ्री का मल्टीप्लाई सेवन में करा, कितना आएगा सर? ट्वेंटी वन आएगा। ओके, फिर सर थ्री का मल्टीप्लाई फिर से सेवन में करा, सर फिर भी ट्वेंटी वन ही आएगा, चेंज थोड़ी हो जाएगा। प्लस आई का मल्टीप्लाई अगर हम सेवन में करते तो सेवन आई, आई का मल्टीप्लाई सेवन आई में करेंगे, यहाँ सर सेवन आई का स्क्वायर हो जाएगा। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो ट्वेंटी वन जो था उसको हमने एज इट इज़ लिखा, ये वाला ट्वेंटी वन प्लस सेवन को अगर हम प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट आई हो जाएगा। सेवन आई का square seven as it is multiply, I square की वैल्यू क्या है, माइनस वन। ओके, तो यहाँ पर हो गया twenty one plus twenty eight I minus seven, इक्कीस में से सात गए, हाँ सर फोर्टीन आ जाएगा, fourteen plus twenty eight I, yes it is the answer. Okay, अगर आपको समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना ज़्यादा उसके इसे शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, एकदम कचरा और घटिया क्वेश्चन है, इससे सिंपल कोई क्वेश्चन ही नहीं हो सकता। देखो कैसे, one minus I minus one plus I six, कितना सिंपल क्वेश्चन है, कुछ मत करो, सिर्फ ब्रैकेट ओपन कर दो। ठीक है सर, ब्रैकेट ओपन करा, वन माइनस आई, चलो वन ऐसा बना देता हूँ मैं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। जैसे ही ब्रैकेट ओपन करेंगे सारे साइन क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे, तो minus minus plus, plus minus minus. Okay sir, no problem. देखते क्या होता है आगे। वन प्लस वन कितना हो जाएगा सर, टू हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन किसका, माइनस का, तो टू माइनस आई सेवन, ये आ गया ए प्लस आई बी के फॉर्मेट में आंसर। बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन से। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अरे सर ये तो फ्रैक्शन में आ गया, इसमें क्या होगा? कोई बात नहीं, सबसे पहला क्वेश्चन लिखो, डरने का नहीं, बड़ा कचरे सवाल है बस। वेट अ मिनट, देखिए I by two by five minus four plus I five by two. सबसे पहला रूल क्या करना है सर, ब्रैकेट ओपन कर लेते, सबसे पहला काम वही सबसे अच्छा काम रहेगा। ठीक है, तो एक बाय पाँच plus I two by five minus four plus minus क्या हो जाएगा, माइनस, क्योंकि जैसे ही बाहर माइनस है तो साइन क्या होते हैं, चेंज हो जाते हैं। अब क्या करना सर, आई आई वाली संख्या एक तरफ कर लो और रियल रियल नंबर को एक तरफ ले लो, तो ये हो गए रियल नंबर और ये हो गई आई वाली संख्या। ओके, मेरे हिसाब से बड़ा ही सिंपल चैप्टर है ये, नॉर्मली प्लस माइनस का है बस और कुछ नहीं है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, वन वन ज़ा वन, फाइव फोर ज़ा सर ट्वेंटी, अपॉन में क्या आएगा फाइव आएगा, बहुत बढ़िया, प्लस टू टू ज़ा फोर आई, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव आई, अपॉन में टेन आएगा सर, बहुत बढ़िया बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं। एक में से बीस गया कितना आएगा सर, एक में से बीस जाएगा उन्नीस आ जाएगा, माइनस नाइनटीन बाई फाइव। चार में से पच्चीस गए सर, माइनस के ट्वेंटी वन आएंगे, okay, minus twenty one I upon में टेन। यही आंसर है, है कि नहीं आसान? बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया। ये वीडियो आज का आपका यहीं पर ख़त्म होता है। कल हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन से क्वेश्चन नंबर टेन तक। ओके, आज हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक करा है। वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। रेगुलर नाइन पी एम Maths की क्लास लगती है। ओके, तो वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।